करते हैं, पिसली वीडियो में अपने देखा था छी किस तरीके से मैं में सब्सक्राइब के बहुत ही सब्सक्राइब, को ट्राइब कексन टरीके से हैं, उसको देखने हैं सकते हैं तरा में लीडिके से मैं के, Tue questions को solve करने क को होता है उसको reduce करना है and And here is the question this is the first question and you just see Come on So question is infinite sequence of the resistances is shown in the figure The resultant resistance between A and B will be Okay When the resistance R1 is 1ohm and the R2 is 2ohm Come on come on come on Network I have built here You can see In A or B if V net resistance is asked है गया है so here we go we have to calculate this okay अब मैंने आपको बोला था जो यह पॉइंट होगा उससे connected जो resistance होगा उसको r1 मानना है हमेज़ा यह step follow करना है और जो बीच में resistance होगा उसका r2 ही मानेंगे और इनका repetition होगे जैसे यहां 1 2 है तो next branch में बीवन तो फिर वन तो और इन्फिन दा किया repetition पर जाएगा ठीक है यह इसकी पहाँ चलान है okay और देखो पहले वाले question जो first video में ने देखा था जो first video में जो questions थे उसमें नीची वाली ब्रांच में भी resistance थे इस बार बी वाली ब्रांच में कोई resistance लहीं है तो यहां पर दो यह resistance है र 1 न र 2 तो इस type की question कैसे करने है अब वो जो वहां पर हमने ठीक देखा था था वो यहां पर apply नी कर पाएगे so यहां पर कहाँ करेंगे इस type में अगर इस तरीवी की situation हागी come on guys come on let's see here is the panda so you can use this जो मैं बता रहा हूं इस type की question में r a b is equal to what that is जो पहला resistance तुम ले बार है उसको लेख लो plus under root of r1 square plus 4 r1 r2 over 2 you just remember this formula यहां अगर आप पूरा process reduce कर रहे हो इस formula को यहां रखे no calculation no quadratic equation वार्ना questions को solve बने बनाने बड़ती है फिर वो लेंदी हो जाती है फिर calculus आप फस सकते है okay so you just use this formula and you just put the values तो मैंने क्या बुला आपको श्रीर में r1 r2 बानना भी चोले को r2 ही मानना भाले को r1 consider करना है you just put the value and definitely answer आएगा जल दिशे तो आरे भी चेक करना जो दिशे what is that r1 1 है 1 लिख दो प्लस अंडरूट ओफ what is that अंडरूट ओफ r1 1 1 का स्क्वेर प्लस 4 r1 1 और यह r2 that is 2 and divided में that is 2 but just put करे या mathematical calculation करनी है okay so r1 1 into this is है न तो आप करने आएगा 1 plus under root में under root में 1 plus 4 into 2 that is 8 and divided by 2 so r e भी इतना आएगा है what is that 1 plus 8 plus 9 ठीक है मतलब आप लिख सकते हूं 1 plus under root of 9 by 2 है न तो 9 root से बार आएगा तो 3 आएगा तो 3 by 2 and what is that that is 4 by 2 what is that 2 this is your final answer okay very quickly you just remember this formula एक दो प्रेक्टिस करोगा तो आपको अपने आप ही आजाएगा सारा process सारा time आप सेव कर सकते हो इस तरीके से अगर आप इसको कर क्या होगे इस टाइप पर जल्दी से आप सॉल्व कर सकते हो किस तरीके सकल देखके आपने question को पैचाना जैसे सकल देखके हम इनसान को वैचान जाते हैं कि यार इससे कई न कई मिले थे एक बार अगर बंदे को देख लेते हैं आप जल्दी से देखको इसी concept का यूज करके इसको उडाते हैं उडाना है कैसे ऐसे देखा तो इसी तरीके से उठाना पटकना है और अब आइध सुपर रिलेक्स न इतनी रस्टेंसर साथ और वन झालक्स अफे जिक? या मस्तुलड रखना है, डूरिरी रखना है, इसको रखना है, आड़ रर्टी रॉर्टी पुर्ले में। फ्रॉला से किया है, र1, R2 युज पुट दो लाविव। रहा है, यह रखना है, र1, R2 अभी यह calculation बजी, अभी यह calculation, just the mathematical calculation, come on, so 2 का square plus 4 into R1, what is that 2 into R2, what is that 1 and divide by this is 2, now you can write this is 2 plus under root of this is 2 का square, that is 4 plus 4 into 2, इसको एसे लिख लो, 4 into 2 and that is divided by 2, अच्छा एक चीज़ तू किलिए है, अगर बैस इस under root से 4 कोमा लेलो बहार तो यहां से 4 यहां से बहार आगे, root से बहार आगे त इसलोग आप समझी पाएंगे, so 2 बहार आएगा, तो 2 पहले से plus, यहां पर 2 बहार आएगा, under root का बचेगा, यहां 4 बहार आगे तो 1 बचेगा, cool, और यहां बचेगा 2, और यहां बचेगा 2, और दिवाद में है 2, okay, तो यहां देखो, आप यहां से 2 कोमा लेलो उपर से, तो यहां में जाएगा, under root को बचेगा, 2 plus 1, that is 3, and divided me by 2, yoga cancel, now here is the final solution, 1 plus under root 3, okay, so here you are required solution, and very quickly, you just put the value R1 and R2, you'll get the answer, यहां पाँना अगा, that is the mathematical calculation, कित्म है आप कर सकते हो, यहां को और दिवादागा, कंसेट तो ही ओलाथा है, कंसे तो ही लेखता हो लाता है, okay, तो यहां इस प्रेइंस को बढ़िया से अपना चौंफिडेंस मैंटीन करने उसको सक्राइक करने लिए जिदनी जादो प्रेशन आप प्रेक्स करेंगे अच्छे से इसको कॉंसर्ट सीके करना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों उतना ही confidence आपको बढ़ता रहेगा और आपको बिल्कुल feel आएगा कि मैं अपने exam को definitely crack करके आऊंगा okay so all the best